दोस्तों, अब ipl हमारे बहुत ही करीब आ गए हैं। ये बोला जाए कि अब कुछ ही दिन बचे हैं। ये कहना सही हुआ कि कुछ घंटे बचे हैं। दोस्तों, जैसे इंडिया में दिवाली को लोगों का इंतजार रहता है, वैसे ही क्रिकेट के लवर को ipl का इंतजार रहता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल UNTOLD STUDIO में और मैं सनी। ipl 2024 का पहला मुकाबला चेन्नई वर्सेस बेंगलुरु के बीच होगा। ये कहाँ और कितने बजे खेला जाने वाला है? Chennai Super Kings versus Royal Challengers Bangalore का फर्स्ट टी ट्वेंटी मुकाबला 22 मार्च को खेला जाएगा। ये मैच RCB वर्सेस CSK के बीच खेला जाएगा और ये मैच 8 बजे से खेला जाएगा। बात करें इस मैच की तो चेन्नई का एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेला जाएगा। एक तरफ होने वाले महेंद्र सिंह धोनी और दूसरी तरफ होने वाले हैं किंग ऑफ viratkohli। और आप लोगों को बता दें कि दोनों ही ये महान खिलाड़ी से वापसी कर रहे हैं। जैसे कि msdhoni ने क्रिकेट से संन्यास लिया हुआ है और वहीं viratkohli दूसरी बार पिता बन गए हैं। उन्होंने भी 2 महीने से क्रिकेट रेस्ट लिया हुआ था और दोनों महान खिलाड़ी 22 मैच को एक दूसरे के सामने सामने होंगे। और आप लोगों को बता दें कि अभी हाल ही में WPL 2024 में आरसीबी विनर रही थी और वहीं आरसीबी के पास मौका होगा इस मैच को जीतकर शुरुआत करने का। और आप लोगों को पता होगा कि इंडियन प्रीमियर लीग 2023 का विनर चेन्नई सुपर किंग ही थी। और दोस्तों, आप जिस टीम को पसंद करते हैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और दोस्तों, इन दोनों टीम के बीच 31 मैच खेले गए हैं और वहीं चेन्नई की टीम ने 20 मैच जीते हैं और दूसरी तरफ से बेंगलुरु ने 10 मैच जीते हैं और एक मैच ऐसा रहा था जिसका कोई नतीजा नहीं निकला था। एक नज़र डालते हैं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के playing11 पर। Faf du Plessis captain, viratkohli, Cameron Green, Rajat Patidar, Glenn Maxwell, Suyash Prabhudessai, Mahipal Lomror, Dinesh Karthik wicket keeper, Mayank Dagar, Alzarri Joseph, Mohammed Siraj. और वहीं चेन्नई सुपर किंग्स के playing11 पर नज़र डालते हैं rituraj Gaikwad, Devon Conway, Rachin Ravindra, Ajinkya Rahane, Daryl Mitchell, Shivam Dube, Ravindra jadeja, msdhoni, Tushar Deshpande, Shardul Thakur जैसे ये खिलाड़ी आपको देखने को मिलेंगे Royal Challengers Bengaluru versus Chennai Super King के बीच खेले जाने वाले ipl 2024 का फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच का सीधा प्रसारण। क्रिकेट जगत से जुड़ी नई और ताज़ा अपडेट के लिए UNTOLD STUDIO को सब्सक्राइब जरूर कर ले। धन्यवाद।